अब कटेंगे किते लगा था या दो पूशिया रहा है आज पूआ दो खुआ देख लोगा चालीस साल के राजनेतक तजुर्वे को और अपनी सादगी के अंदाज में चलने बाले नेता को मद्द प्रदेश में गोपाल भारगाउ कहा जाता है आज ऐसे ही कुछ तस्मीर सोसल मेडिया पर आई है जिसमें मंत्री भारगाउ का सादगी का अंदाज बाइरल हुआ है खबर मद्द प्रदेश के सागर जले के रहली बदान सबाचेतर के साएपुर से जुडा है जहां पर कथा सुनने के लिए मंत्री भारगाउ पहुँचे थे और फिर कथा के दोरां साएपुर के कुछ लोगों ने आगरह किया तो मंत्री भारगाउ उनके आगरह पर बजार में दुकानों पर चले गए जहां पर उन्होंने किसी की दुकान पर चाय पी तो कहीं पर फान खाया वहीं एक ब्रब्द अम्मा की चतकारेदार बिही का भी उन्होंने स्वात चका इतना ही नहीं उसके बाद वो एक सैलून पर पहुंचे जहां पर मस्त चंपी का उन्होंने आनंद भी लिया है लेकिन हम कहेंगे कि एक जमीनी नेता कितना भी कहीं पहुंच जाए हमेशा जमीन से जुड़ा रहता है उसे उन्ची डुकान और रेफ्टोरेंट में जो आनंद नहीं मिलता उसे वह है अपने छेत्र के छोटे डुकानदारों के साथ मिलता है यसी सादगी का नाम साइद गोपाल भारगाव है खाबर एकस्परेजिस विर्टोर्पर अब कटेंगे किते लगा था जञा है संगीत में श्रीमत भागवत कथा ज्यान्यग भक्तमाल एवं प्रबंधक मलूप पीठादीश्वर पूज स्री राजिंद्र दास महराज जीजी के स्री मुक्से कथा 5 दिसंबर से 12 दिसंबर तक होने जा रही है इस उसर पर आप सभी भक्तगन सादर आमंत्रित है आप सभी का गोपाल मैर नगरी गडाकोटा में हारदिक स्वागत बंदन अभीननन है निवेरक पपू ठाक और दीपक होटल रहली जिलासागर मध्यपदेश